हेलो दोस्तों, मैं ज्योति धवन आप सभी का स्वागत करती हूँ study TIMES में और आज मैं आपके साथ डिस्कस करने जा रही हूँ SSC MTS के कुछ important क्वेश्चंस। पहले मैं आपके साथ डिस्कस करूँगी हिस्ट्री के कुछ important question, फिर मैं डिस्कस करूँगी इंडियन पॉलिटी के important क्वेश्चन। तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले question से। बुद्धिस्ट स्क्रिप्चर्स किस लैंग्वेज में लिखे गए हैं? इसका आंसर है पाली। सेकेंड question है, हिस्टोरिकल टाउन कालीबंगन किस स्टेट में है? इसका आंसर है राजस्थान। और राजस्थान की कैपिटल जयपुर है, जयपुर को पिंक सिटी भी बोलते हैं। और राजस्थान की चीफ मिनिस्टर वसुंधरा राजे हैं और गवर्नर कल्याण singh हैं। और राज्यसभा सीट्स जो है राजस्थान की वो 25 है। Okay, first book, first Vedic book जो कि म्यूजिक से डील करती है वो कौन सी है? इसका आंसर है सामवेदा। महमूद गावन प्राइम मिनिस्टर हैं किस किंगडम के? इसका आंसर है बाहमानी। उस फ्रीडम फाइटर का नाम बताइए जिसने कहा था Swaraj is my birth right. तो इसका आंसर है बाल गंगाधर तिलक। और बाल गंगाधर तिलक का जन्म 28 जुलाई 1856 में हुआ था और इनकी मृत्यु 1 अगस्त 1920 में हुई थी। नेक्स्ट question है कि poverty and un British rule in India का ऑथर कौन है? इसका आंसर है दादा भाई नौरोजी। और दादा भाई नौरोजी का एक और नाम भी है जो कि है the grand old man of India, इस नाम से भी इन्हें जाना जाता है। कौन सी कमेटी सेटअप की गई थी जलियांवाला बाग कांड की इंक्वायरी के लिए? इसका आंसर है हल-, हंटर कमीशन। हंटर कमीशन जो है वो कमेटी सेटअप की गई थी जलियांवाला बाग कांड की इंक्वायरी के लिए। नेक्स्ट question है, कांग्रेस ने पूर्ण स्वराज की डिमांड किस सेशन में की थी? इसका आंसर है लाहौर सेशन 1929 में। इंडिया के लास्ट गवर्नर जनरल और फर्स्ट वाइसरॉय कौन थे? इसका आंसर है लॉर्ड कैनिंग। सल्तनत पीरियड के टाइम पर स्टेट लैंग्वेज कौन सी थी? इसका आंसर है पर्शियन। अब मैं डिस्कस करने जा रही हूँ इंडियन पॉलिटी के कुछ important क्वेश्चंस। इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन की ड्राफ्टिंग कमेटी के चेयरमैन कौन थे? इसका आंसर है डॉक्टर बी आर अंबेडकर। और बी आर अंबेडकर जो थे इन्हीं ने लिखे थे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन, इन्हीं ने लिखा था और उसके ये चेयरमैन भी थे। ओके, जो फंडामेंटल ड्यूटीज जो फीचर है हमारी इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का वो हमने किस कंट्री से जो है लिया था? तो इसका आंसर है यूएसएसआर। और USSR stands for Union of Soviet Socialist Republics. Okay, The Supreme Court in India ये किस एक्ट के तहत बनाया गया था? तो इसका आंसर है रेगुलेटिंग एक्ट ऑफ 1773। कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली के कॉन्स्टिट्यूशनल एडवाइज़र के तौर पे किसने काम किया था? तो इसका आंसर है बी एन राव। ऐसी कौन सी स्टेट है जो first linguistic state of India के नाम से जानी जाती है? इसका आंसर है Andhra Pradesh. In which case did Supreme Court hold that the preamble was a part of constitution? इसका आंसर है केशवानंदा भारती केस। जो फंडामेंटल राइट्स हैं इंडियन सिटीजन के, वो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के किस पार्ट में लिखे हुए हैं? इसका आंसर है पार्ट थर्ड। जो पार्ट थर्ड है इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का, उसमें जितने भी फंडामेंटल राइट्स होते हैं वो सारे लिखे होते हैं। इंडियन रिपब्लिक का फर्स्ट प्रेसिडेंट कौन था? इसका आंसर है Rajendra Prasad. Attorney general of India को कौन अपॉइंट करता है? इसका आंसर है प्रेसिडेंट ऑफ इंडिया। और a money bill can be originated only in dash, इसका आंसर है लोकसभा। जो मनी बिल है वो सिर्फ और सिर्फ लोकसभा में ही, अ, जो है ओरिजिनेट किया जा सकता है। मेरी वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। अगर आपको मेरी वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और जितना हो सके मेरी वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much.